सो गाइस मैंने अपने यूटूब चैनल पर 200 से ज़्यादा वीडियो अपलोट कर दिया है और इन 200 वीडियो को बनाने में मैं लगबग बेसिक की जो एडिटिंग होता है उसको मैंने सीख लिया है और मैं बहुत पहले से ही सोच रखाता कि अब मुझे वीडियो मैं मुबाईल से वीडियो एडिट करता था शुरुगाथ में मैं काईन मास्टर्ड यूज करता था फिर इसके बाद वीएन पे आया और अभी वीएन पर ही यूज करता हूँ और मुझे लगता था कि एक अच्छा वीडियो एडिट करने के लिए PC पर ही एडिट किया जा सकता है लेकिन कुछ दिन पहले मेरे short feed में sorry जो home feed होता है YouTube का उसमें ऐसे ऐसे recommendation में वीडियो आ रहा है जो कि mobile से एडिट किये हुए है और वह CapCut नाम का एक application है जो कि वीडियो एडिटिंग application है उसे ही edit किया गया है तो फिर मैंने उसके बारे में देखा जाना फिर बुझे बात में पता चला कि CapCut application से भी इतना तगड़ा editing किया जा सकता है वो अभी mobile phone पे फिर मैंने सुचा है कि जो अपना वीडियो editing की journey है इसे pause ना करके इसे continue करते है और आगे देखें के क्या होगा क्या नहीं लेकिन अभी के लिए मैं एक 75 day का editing challenge लेने वाला हूँ और इस 75 day के editing challenge में मैं CapCut application को basic to advance सिखने वाला हूँ और वो सभी possible video जो की CapCut application में edit किया जा सकता है उन सभी type की video को मैं इस 75 day के editing challenge में करने वाला हूँ तो शुरू करते हैं वैसे यह एक 75 day का editing challenge है तो सिर्फ editing का challenge नहीं होगा इसमें continuous video बनाना, सीखना और किसी काम को करना और किसी काम को लगातार करना बहुत फर्क होता है तो इसमें बहुत कुछ मुझे सीखने के लिए भी मिलेगा और मेरे YouTube चैनल पर भी पता चलेगा कि यदि मैं continue अपने YouTube चैनल पर वीडियो अपलोड करता हूँ किसी particular topic से related तो मेरे YouTube चैनल का performance क्या है तो इससे मेरे YouTube चैनल को भी फायदा होगा मुझे भी फायदा होगा और आप लोगों को भी फायदा होगा कि कोई इंसान अगर 75 days का editing challenge लेता है तो उसमें क्या-क्या सीखता है और इस editing challenge में लेने के बाद मैं cap cut application का यूज करके ही पैसे भी कमाने वाला हूँ अब कितना कमाऊंगा कितना नहीं कमाऊंगा वो तो 75 day के editing challenge के बाद ही पता चलेगा लेकिन मैं 75 day के जो editing challenge है इसको लेने के बाद इसमें सब कुछ सीखूंगा और सब कुछ सीखने के बाद इसमें पैसे मैं कमाने का कोसिस करूंगा तो आज यह एक छोटा सा एक इंट्रो था कल से day 1 का वीडियो आएगा और उसमें देखेंगे क्या है पहले तो मुझे सीखना होगा कि CapCut application को यूज करते समय क्या क्या प्राबलम हो सकता है उसको मैं YouTube पर Google पर जहां पर भी research करना होगा यूज करूंगा क्योंकि यदि मैं किसी ऐसे project पर काम कर रहा हूँ और बीच में ऐसा lag आ गया bug आ गया कि मेरा project खराब ना हो जाए तो उन सभी चीज के बारे में मैं अच्छे से research करूंगा और कहां से download करना है कैसे download करना है सब कुछ मैं सीखने वाला हूँ और इसके बाद फिर आपके साथ share करूंगा तो यह एक छोटा सा introduction था और आप यदि यह 75 days का editing challenge लेना चाते हैं तो आप भी अपने channel पर continuous कर सकते हैं और definitely मैं कहता हूँ फायदा होगा क्योंकि मैंने बहुत सारे ऐसे channel देखे हैं जो कि 75 days का editing challenge लेते हैं कोई अपने video upload करने का challenge लेता है और उनको definitely फायदा हुआ है तो आप भी इस तरीके का editing challenge लेजिए या फिर आप अपने niche के recording challenge लेजिए definitely फायदा होगा और मैं अपना editing challenge कल से शुरू करता हूँ और आगे continuous करता रहूँगा देखते हैं इसको कितना मैं successfully run कर सकता हूँ और इसके बारे में तो ऐसे आपको पता ही चली जाएगा चलो मिलते हैं day 1 editing challenge में